आज हम ग्रो करने जा रहे हैं शिम्ला मिर्ची बीजो से तो देखिए मैंने ये पॉट है ये पेंट का डबा है इसको चार होल्स करके रख दिये थे पहले से और ये जस्ट अभी हमने लाई थी शिम्ला मिर्ची एकदम ताजा है एकदम कड़क और इसको मैंने तोड़के मतलब काटके इसके बीजे निकल के तक दिये थे छनी में तो कुछ नहीं हम ये तीन स्टोन्स लेंगे और इन होल्स को ढग देंगे ठीक हमने ढग दिया एक को खुला रहने देंगे और ये मिट्टी हमने पहले से बना के ढग दी थी इसमें बाजू में ये जो मस्क मिलन है उसके छोटे-छोटे प्लांट्स ग्रो कर गए हैं कि ये मिट्टी हमने डाल दी है इसमें पॉट में और इसमें सीड्स डाल देंगे थुड़ा और मिट्टी डालेंगे अक्राइब कि चैनल चाले समय अए वायों से बड़न के वीड़ा में दीजिएम्स सब्सक्राइब जपेए इसदह आ हमाने सब्सक्राइब कर देशनाने कि में ट्राइब कि अपर से फिर से मिट्टी डाल देंगे हम हल्की हल्की डालेंगे ज्यादा ज्यादा नहीं डालेंगे यह एक्शुली मैं दुबारा से शिम्ला मिर्ची ग्रोग करने जारी कि इसके पहले भी मैंने शॉट वीडियो बनाए थे और मैंने शिम्ला मिर्ची के सीद्स ग्रोग करने की कोशिश की पट नहीं होगे तो इस बार मैंने सुचा कि चलो एकदम फ्रेश एकदम जस्ट लाई हुई ताजी शिम्ला मिर्ची को काटके उसके बीज को ग्रोग किया जाए तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है तो देखते हैं आगे में क्या होगा इस तरीके से हमारी शिंबला मिरुशी ग्रो करेगी तो उसके अपडेट्स में आपको देते रहूंगी तो ये देखिए पानी हमने शिंबला मिरुशी की बीजों पर डाल दिया और ये थोड़ा मैंने इसको रख दी है तो फॉर्दर अपडेट्स मैं आपको आगे के नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगी वेल थैंक्स पर वाचिंग अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें कमेंट करें सब्सक्राइब करें और थैंक्यू वेरी मच बाइ ट olvidतोती आ वहाईब करें करेंश गझा वाई करें करें करेंश